हमारे वीडियो मसीहियों को बाइबल सिखाने के लिए और उन लोगों के लिए बनाए जाते हैं जो सच्चे परमेश्वर को ढूंढ रहे हैं। किसी अन्य धर्म की आलोचना करना या उसके अनुयायियों का अपमान करना हमारा उद्देश्य बिल्कुल नहीं है। लेकिन कई क्षेत्रों में बाइबल की शिक्षाएँ अन्य धर्मों के साथ मेल नहीं खाती। इसलिए अगर किसी को बाइबल की शिक्षाओं से ठेस पहुँचती हो तो कृपया हमारे वीडियो ना देखें। तो आज का शीर्षक है, क्या दूसरे धर्म के लोगों को दान दक्षिणा या चंदा देना चाहिए? हमारे देश में कई धर्म हैं, तो कभी-कभी क्या होता है कि दूसरे किसी धर्म से कोई मनुष्य आ जाता है आपके दरवाजे पर अपने धर्म के कुछ कपड़े पहनकर और कोई गीत गाते हुए जो उनके देवी देवताओं से जुड़ा होता है, तो वो दान दक्षिणा मांग रहा होता है या चंदा मांग रहा होता है। तो ऐसे में एक मसीही थोड़ा उलझन में पड़ जाता है कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या मैं इसको मना कर दूँ या मैं इसको दे दूँ, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि अगर मैं इसको नहीं देता हूँ तो कुछ बुरा हो जाएगा, या उसे खुद बुरा लगता है कि ये मेरे दरवाजे पे आया है, भले ही ये दूसरे धर्म से है, लेकिन अगर मैं इसको नहीं देता तो अच्छा नहीं लगता। या वो ये भी सोच सकता है कि अगर पड़ोसी देखेंगे कि मैं दूसरे धर्म के लोगों को मना कर रहा हूँ तो वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में, भाई ये तो मसीही है, ये तो मदद नहीं करता। ऐसे सब सवाल एक मसीही के मन में आ सकते हैं और उलझन पैदा करते हैं। तो यहाँ पर कुछ बातें मैं बिल्कुल स्पष्ट कर देना चाहता हूँ बाइबल से, ताकि आपके मन में कोई उलझन ना रहे। सबसे पहली बात तो यह है कि एक मसीही होने के नाते आपको पता है कि यीशु मसीह के अलावा कोई परमेश्वर नहीं है और यीशु मसीह ने कोई धर्म भी नहीं बनाया। यह बात अलग है कि यीशु मसीह के नाम से कुछ लोगों ने मसीही धर्म खड़े कर दिए हैं जिसमें बहुत से रीति रिवाज जोड़ दिए हैं, लेकिन वो परमेश्वर की ओर से नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह ने कोई धर्म नहीं बनाया था। उसने तो सिर्फ इतना ही बताया कि मनुष्य को परमेश्वर ने बनाया है और मनुष्य को किसी धर्म की ज़रूरत नहीं है, ना किसी रीति रिवाजों की ज़रूरत है परमेश्वर से जुड़ने के लिए। वो सीधा परमेश्वर से अपना संबंध बना सकता है अपने मन के द्वारा, अपना हृदय परमेश्वर को समर्पित करके। तो ये सच्चाई तो आप जानते हैं एक मसीही होने के नाते, लेकिन वो मनुष्य नहीं जानता जो आपके द्वार पर आया हुआ है। तो आपको सबसे पहले यह समझना होगा कि अगर यीशु मसीह ने कोई धर्म नहीं बनाया तो ये जितने भी धर्म चल रहे हैं इस दुनिया में वो परमेश्वर की ओर से नहीं है। तो अगर वो परमेश्वर की ओर से नहीं है तो आप क्यों उन्हें सपोर्ट करना चाहते हो, क्यों उन्हें बढ़ावा देना चाहते हो? सबसे पहला सवाल तो ये पूछना है आपको अपने आप से कि हम बाइबल के विरुद्ध क्यों जाए, क्योंकि बाइबल में पुराने नियम में यहूदियों को कई बार इस बात के लिए सजा मिलती थी कि वे अन्य देवी देवताओं के पीछे चले जाते थे। तो कोई मसीही कहेगा कि नहीं, हम तो किसी अन्य देवी देवता के पीछे नहीं जा रहे हैं, सिर्फ थोड़ा सा चंदा, दान दक्षिणा या पैसा दे रहे हैं।
देखिए, जब भी आप किसी भी धर्म को किसी भी रूप से सहायता करते हैं, चाहे चंदा देकर या दूसरे तरीके से, तो आप उन धर्मों को बढ़ावा दे रहे होते हैं और कहीं ना कहीं पर यह वही बात हो जाती है कि आप दूसरे देवी देवताओं को बढ़ावा दे रहे हैं, जबकि बाइबल सिखाती है कि यीशु मसीह के अलावा कोई परमेश्वर नहीं है। तो एक मसीही होने के नाते ये उचित नहीं होगा बाइबल के आधार पर, क्योंकि दूसरा कोई परमेश्वर ही नहीं है। दूसरी बात यह भी है कि आपको यह भी समझना होगा कि वो जो मनुष्य आपके द्वार पर आया है वो एक धर्म में उलझा हुआ है, जैसे कि सब लोग होते हैं, धर्म के रीति रिवाजों में उलझे होते हैं, तो उसको अभी सच्चे परमेश्वर के बारे में नहीं पता है। तो ये किसका फ़र्ज़ है उसको सच्चे परमेश्वर के बारे में बताने का? वो आपके द्वार पर आया है और ये आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप उसे सुसमाचार सुनाएं और बताएं कि भाई देखिए आप आए हैं, बैठिए, पानी पिए, और अगर कुछ चाय नाश्ता चाहिए, कुछ भूख लग रही हो तो मैं आपके लिए भोजन का प्रबंध करता हूँ। लेकिन मैं आपको ये सच्चाई बताना चाहता हूँ कि हर मनुष्य के मन में पाप हैं, तो आपने भी ज़रूर अपने जीवन में कुछ पाप किए होंगे, जिसके लिए यीशु मसीह यानी कि परमेश्वर मानव रूप धारण करके आया आज से 2000 साल पहले और आपके सभी पापों के लिए मारा गया, जिसकी वजह से आपके पाप क्षमा हो सकते हैं अगर आप उस पर विश्वास करके उसे अपना उद्धारकर्ता स्वीकार करें तो। ऐसा सुसमाचार आप उसे सुना सकते हैं। तो ऐसा हो सकता है कि वो आपकी बात माने या नहीं माने या वह चला जाए वहाँ से, लेकिन आपको उसे कुछ देना नहीं है। आप, आपकी ऐसी कोई बाध्यता नहीं है कि उसे देना है। आप तो उसे सच बताने के लिए वहाँ पर हैं। आपका जो फ़र्ज़ है एक मसीही होने के नाते, वो इस बात का नहीं है कि आप उसको चंदा देना है या दान दक्षिणा देना, बल्कि सुसमाचार सुनाना है। तो वो आप कीजिए। दूसरा, आप उसको बताइए कि जो भी सच्चे मन से यीशु मसीह को स्वीकार कर लेता है अपना उद्धारकर्ता और परमेश्वर, बाइबल सिखाती है कि उसको कभी भी किसी के पास नहीं जाना पड़ता कुछ मांगने के लिए, चाहे वो दान दक्षिणा हो, चंदा हो या भिक्षा हो, नहीं जाना पड़ेगा उसको। जैसा कि भजन संहिता सैंतीस पच्चीस में लिखा है, जो मैंने अपने पिछले संदेश में भी बताया, मैं लड़कपन से लेकर बुढ़ापे तक देखता आया हूं, परंतु ना तो कभी धर्मी को त्यागा हुआ और ना उसके वंश को टुकड़े मांगते देखा है। मतलब क्या हुआ कि जो धर्मी मनुष्य होता है, धर्मी कौन? जिसके सारे पाप क्षमा हो गए। मतलब हर मसीही जिसके पाप यीशु मसीह ने क्षमा कर दिया अपने बलिदान के द्वारा, जिस पर उस मसीही ने विश्वास किया, तो परमेश्वर उसको धर्मी ठहराता है। ऐसा नहीं है कि उसके अंदर पाप नहीं है, लेकिन परमेश्वर ने उसका दंड भुगत लिया, तो परमेश्वर की नज़र में वो धर्मी हो गया क्योंकि उसने यीशु मसीह के बलिदान को स्वीकार कर लिया। तो ऐसा धर्मी मनुष्य, उसकी कभी भी ये नौबत नहीं आएगी कि उसे भीख मांगना पड़े या भिक्षा मांगना पड़े।
क्यों? सोच के देखिए, क्या यीशु मसीह ऐसा बोल सकता है कि भाई ठीक है, तुमने अपना जीवन मुझे दे दिया है, मुझ पर विश्वास भी कर लिया है और मेरे बताए हुए रास्ते पर आप चलने को भी तैयार हो, लेकिन फिर भी आपको अपना जीवन गुजारने के लिए तो भीख ही मांगनी पड़ेगी, मैं कुछ नहीं कर सकता। क्या यीशु ऐसा बोलेगा आपसे? बिल्कुल नहीं बोलेगा, क्योंकि बाइबल सिखाती है कि उसको आपकी सारी ज़रूरतों के बारे में आपके पूछने से पहले मालूम है, और अगर आप उसके बताए हुए मार्ग पर चल रहे हैं तो आपकी सारी ज़रूरतें पूरी करता है। आप सम्मान से अपना जीवन गुजार सकते हैं। और उसका लाभ ये होगा कि परमेश्वर आपको बुद्धि देगा कि आपको कौन सी नौकरी करनी है या बिजनेस करना है, किस तरह अपने घर के लिए पैसे कमाने हैं। और एक और लाभ ये होगा कि आपके आने वाली जो पीढ़ी होगी उसके लिए भी परमेश्वर प्रावधान, प्रोविडेंस देगा और उस बच्चे को पढ़ाने लिखाने की बुद्धि देगा आपको, जिसकी वजह से आपके आगे के जो वंश है, जो पीढ़ियां हैं, वो पढ़ लिख कर अच्छी नौकरियां करेंगी या अच्छा काम करेंगी, तो उनको भी भीख नहीं मांगना पड़ेगा। यही बात समझाती है यह आयत। तो ये बात आप उसको बताइए कि अगर आप मसीह में आ जाते हैं तो आपको अपनी ज़रूरतों के लिए किसी के द्वार पर जाना नहीं पड़ेगा। यीशु मसीह आपका पूरा ख्याल रखेगा और आपकी सारी ज़रूरतें पूरी करेगा। कभी-कभी क्या होता है कि कुछ लोग प्रोग्राम करते हैं, अन्य धर्मों के लोग, तो वो सब घरों में जाकर चंदा मांगते हैं। तो वो आके बोलेंगे भाई हम फला फला प्रोग्राम कर रहे हैं फला फला देवी देवता के लिए या इस त्यौहार के लिए, तो आप भी चंदा दीजिए। तो एक बार मेरे घर पे भी आए थे, बॉम्बे में जिस फ्लैट में मैं रहता था सोसाइटी में, तो तीन चार लोग आ गए एकदम से, दरवाज़ा खटखटाया और बोला कि चंदा दीजिए, हम लोग वहाँ पर ये कर रहे हैं। तो मैंने उनको देखा और मैंने स्पष्ट शब्दों में बता दिया कि देखिए भाई साहब, क्षमा कीजिए, लेकिन मैं और मेरा परिवार सिर्फ यीशु मसीह पर विश्वास करता है, हम किसी दूसरे परमेश्वर पर विश्वास नहीं करते, इसलिए हम आपको सपोर्ट नहीं कर सकते, ना चंदा दे सकते हैं, तो आप बुरा मत मानिए, हमें क्षमा कर दीजिए इस काम के लिए। तो उन्होंने कहा कि अरे भाई क्या है इसमें, सब भगवान एक ही तो होते हैं, सब धर्म एक ही होते हैं। तो मैंने कहा कि देखिए ऐसा आपका विश्वास होगा, मेरा नहीं है ऐसा विश्वास। मेरे लिए सिर्फ एक ही परमेश्वर है जो सबका परमेश्वर है, भले ही आप माने या ना माने, लेकिन मैं आपको चंदा नहीं दे सकता। तो उन्होंने देखा मुझे थोड़ी देर और बोला ठीक है भाई, आप नहीं देना चाहते तो आपकी मर्जी। वो चले गए। तो भले ही वो थोड़ा नाराज़ हुए, लेकिन मुझे यीशु मसीह के लिए खड़ा होना ज़रूरी था। मैं हर मसीही से एक ही बात समझाता हूँ अपने संदेशों में कि आप समाज से या दुनिया के हिसाब से ना चलिए, बल्कि यीशु मसीह के लिए खड़ा होना सीखिए। वो आपको हिम्मत भी देगा और उसके लिए आपको आशीषित भी करेगा, और धीरे-धीरे दूसरे लोग समझ जाएंगे कि आप सिर्फ मसीह के हैं और किसी के नहीं हैं, तो फिर वो आपको बार-बार तंग भी नहीं करेंगे। तो हो सकता है कि आपके घर में भी कोई आए और आपने दे दिया हो चंदा, लेकिन आगे के लिए आप ध्यान रख सकते हैं कि आप स्पष्ट शब्दों में विनम्रता से, प्रेम से उनको बता सकते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है। जिस सोसाइटी में मैं रहता था वहाँ पर क्या होता था मालूम है कि हर साल एक एनुअल फ़ंक्शन करते थे वो सोसाइटी का, जिसमें सारे लोगों को इनवाइट करते थे सोसाइटी के, और वो डिनर का अरेंजमेंट करते थे ताकि सब लोग मिलके खाएँ। लेकिन समस्या यह है कि उन्होंने उसको धर्म से जोड़ दिया। वो एक पंडित को भी बुलाते थे, एक बड़ी सी मूर्ति रखते थे, पूजा पाठ सब करते थे, तो वो हमको भी इनवाइट करते थे, तो हम कभी जाते नहीं थे हमारा परिवार। तो एक दिन उन्होंने पूछा कि भाई आप लोग आते क्यों नहीं हो, पैसा तो सबका कटता है, सोसाइटी में से जाता है वो। तो हमने कहा देखिए बात पैसे की नहीं है, बात यह है कि आपने उसको धार्मिक बना दिया है, जबकि होना चाहिए वो सामाजिक। अगर वो सोसाइटी का काम है तो फिर आप डिनर का अरेंजमेंट कीजिए, बच्चों के लिए कुछ गेम्स रखिए, वो सब ठीक है, हम उसमें आ जाएँगे। लेकिन आप उसे धर्म से जोड़कर एक अपने मूर्ति पूजा और अपने पंडित को बुला के करेंगे तो आप कम से कम हमसे तो पूछिए कि क्या हम उसमें विश्वास करते हैं कि नहीं। आप तो पूछते ही नहीं है, तो हम नहीं आ सकते ना उसमें। तो उनका जवाब भी यही था कि भाई आप तो ऐसे कह रहे हैं जबकि आपको पता होना चाहिए कि सारे भगवान एक ही हैं, सारे धर्म एक ही हैं। मैंने कहा देखिए पहली बात तो ये कि आप ऐसा मानते हैं, दूसरी बात अगर आप ऐसा मानते हैं तो इसमें क्या बुराई है, आप चर्च में से एक पास्टर को बुला लीजिए, वो यहाँ पर आकर बाइबल के प्रवचन दे देगा, आपके लिए प्रार्थना कर लेगा, सुसमाचार सुना देगा लोगों को, तो उसमें भी कोई बुराई नहीं होनी चाहिए ना, क्योंकि आपके हिसाब से तो सब बराबर है। जब मैंने ऐसा बोला तो वो चुप हो गए। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि सोसाइटी में से पैसा कटता है जो मेरे अधिकार क्षेत्र से बाहर है, तो मैं कुछ नहीं कर सकता। ऐसा आपके ऑफिस में भी हो सकता है कि जहाँ पर पैसा काट लिया जाता है कि भाई हम कर रहे हैं और आपसे पूछा नहीं जाता, तो वहाँ पर हम प्रार्थना करके परमेश्वर पर छोड़ देते हैं। उसमें हमें लड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो हमारी तरफ से नहीं जा रहा है, हमारे अधिकार से बाहर है, तो उसके लिए तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके द्वार पर कोई आता है जो किसी अन्य देवी देवता के नाम पर चंदा माँगता है, दान दक्षिणा माँगता है, तो आप स्पष्ट शब्दों में उसको मना कर सकते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है। आपको जितना भी दान दक्षिणा या दशमांश या भेंट देनी है वो परमेश्वर यीशु मसीह के कार्यों के लिए देनी है, ताकि उसका राज्य बढ़े। भले ही आप किसी मिनिस्ट्री को देते हैं, चर्च को देते हैं या बाइबल स्टडी को देते हैं, लेकिन सिर्फ यीशु मसीह के लिए देना है, क्योंकि वही परमेश्वर है। आमीन।